नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Lloyds Engineering Works Ltd. ये स्टॉक 75 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 1.4645% का अपमूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी 8,587 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 57.20% है। बुक वैल्यू 3.59 है। डिविडेंड यील्ड 0.27% है एंड फेस वैल्यू 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो जो है वो 107.30 पे है, अ, 5 इयर्स के टाइम स्पेन पे, एंड 1 मंथ के टाइम स्पेन पे देखें तो मीडियम से छोटू सी ऊपर है, कोई इतनी प-, परेशानी दिक्कत की बात नहीं है। अभी के लिए आगे हैं हम इसके, अ, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन को देखें तो ये डाइव डाउन किया था, sales quarter on quarter decrease हुई थी। होपफुली इस बार रिजल्ट अच्छा आएगा, उम्मीद तो यही है। अभी के लिए आगे हम चार्ट पे, चार्ट पे एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले मैं उन सारे लोगों का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिन्होंने बार-बार पूछा कि मैम आप ठीक हैं, आपकी तबीयत ठीक है। तो नहीं, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई एंड, uh, होपफुली जल्दी ठीक हो जाऊँगी। So, uh, yes, let's start the analysis and thank you so much. तो आज देखिए, आज इसने न्यू हाई बनाया था, सस्टेन नहीं किया एंड, uh, कल, uh, समहाउ मैंने वीडियो बनाई थी बट, uh, आई डोंट नो क्या दिक्कत आई और वीडियो में बिल्कुल आवाज़ ही नहीं आई and I was not well, तो मैंने वीडियो डाली भी नहीं, नहीं थी। फिर, uh, <clears throat> उसके बाद ओके, uh, तो उसके बाद मेरी हिम्मत नहीं बची कि मैं वीडियो बनाऊं, तो फिर मैंने कुछ भी नहीं किया। सो एनीवे, तो अभी के लिए हम देखें तो इस स्टॉक ने आज हमें 1.45% का अपमूव दिया है एंड यहाँ पे बुलिश पैटर्न ही ये बनाता हुआ दिखा है, इन्वर्टेड हैमर बना है एंड, uh, काफ़ी कंसोलिडेशन के बाद बना है, बुलिश पैटर्न डेफिनेटली बन रहा है। आज ऊपर गया था स्टॉक, न्यू हाई बनाया, बट सेलर्स सेकंड हाफ में एक्टिवेट हो गए। काफ़ी अच्छा इसने मूव दिया था, सेकंड हाफ में एक्टिवेट हो गए, 5% के आसपास का हमें मूव यहाँ पे, अ, मिल रहा था एंड, अ, उसके बाद हमने, अ, देखा कि छोटा सा डाउन मूव हमें यहाँ पे मिला है, बट ठीक है, फिर भी उसके बावजूद भी हमें 1.5% के आसपास का यहाँ पे अप मूव मिला है। तो अभी के लिए एक बार चलते हैं हम वीकली कैंडल पे, क्योंकि वीक कंप्लीट हो चुका है। तो अभी देखिए यहाँ पे डेफिनेटली हमें, अ, बायर्स के हाथ में स्टॉक दिख रहा है, बुलिश पैटर्न हमें यहाँ पे दिख रहा है। हालांकि यहाँ पे जो पुरानी थी 76 का जो इसका हाई था उसके नीचे ही है, स्टॉक ने क्लोजिंग उसके नीचे दी है। आज ब्रेक भी किया था, 78.30 तक ये स्टॉक गया था, न्यू हाई इसने क्रिएट किया है एंड, uh, मुझे लगता है नेक्स्ट वीक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इसका और, uh, मुझे लगता है काफ़ी अच्छे मूव यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। वॉल्यूम की बात करें तो इस वीक में वॉल्यूम 41, uh, मिलियन का आया है एंड, uh, लास्ट वीक में वॉल्यूम 59 मिलियन का आया था। तो वॉल्यूम थोड़ा सा डिक्रीज़ हुआ है, बट फिर भी अगर देखा जाए तो आरएसआई काफ़ी अच्छी स्टेज पे है, अ, 70 के आसपास आरएसआई है, काफ़ी अच्छा अभी इसके पास प्लेग्राउंड है मूव करने के लिए। एंड, uh, अभी चलते हैं एक बार वीक, uh, डेली चार्ट पे। <clears throat> तो डेली चार्ट पे देखिए आरएसआई जो है वो है 64.57 पे एंड आरएसआई ऊपर गई थी आज, बट इसके क्योंकि हमें इतना अच्छा मूव नहीं मिला तो नीचे भी आ गई, थोड़ी सी सेटल ही है आरएसआई। एंड मुझे लगता है हो सकता है, this is not sure, but ये हो सकता है कि आरएसआई फिर से एक बार टेस्ट करने आए, तो अपना स्टॉप लॉस उसके तरीके से लेके चलेगा। बट मुझे लगता है कि 72.98, 73 का जो रेजिस्टेंस ये ब्रेक नहीं कर पा रहा था, मुझे लग रहा है कि अगर नीचे भी आया स्टॉक तो 73 का एक मुझे लगता है कि मेजर सपोर्ट यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। इसको एक बार कलर हम रेड भी कर लेते हैं, तो ये मेजर सपोर्ट बनता हुआ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। स्टॉप लॉस जो लेना है वो आपके एपेटाइट के अकॉर्डिंग है ऑफ कोर्स। एंड अगर यहाँ से भी ब्रीच करता है ये तो उसके बाद का हमारा ये जो 70 का हमारा सपोर्ट है ये मुझे लगता है कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वैसे वॉल्यूम की बात करें तो कल वॉल्यूम आया था 12.56 मिलियन का, आज वॉल्यूम आया है 13.58 मिलियन का। एनएसई की बात कर रही हूँ तो वॉल्यूम इंक्रीज़ हुआ है एंड ये बहुत अच्छी बात है। तो एक बार बीएसई पे चलते हैं। <clears throat> And excuse me, my my voice is really bad right now, गला थोड़ा सा ख़राब है तो माफ़ी चाहती हूँ थोड़ी सी खराश के लिए, आप प्लीज़ समझने की कोशिश करिएगा। सो, अभी के लिए देखिए तो यहाँ पे इसका प्राइस बैंड 20% का है एंड न्यूज़ आई थी, फोर्थ को न्यूज़ आई थी, uh, कल हो नहीं पाया वीडियो का, तो आज थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, कोई बहुत मेजर नहीं है बट थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो न्यूज़ थी वो ये थी, चार न्यूज़ आई थी, उनमें से एक डुप्लीकेट सर्टिफिकेट की थी, चार तीन काम की हैं। तो पहले तो ये देखते हैं कि इसका थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 पे इनका जो पर्सन ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस था कंपनी का वो था 1008 एंड तीन साल बाद financial year sorry financial year 2023 and 2024 मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को इनका जो पर्सनल एक्सपीरियंस हो गया है वो है 2328 का, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा जंप है एंड जंप जो है 130.95% का ग्रोथ जंप यहाँ पे देखा गया है फाइनेंशियल ईयर जब एंड हुआ है 2024, तो ये काफ़ी बड़ा जंप है, ठीक है। एक तो ये चीज़ है जो कि बहुत पॉजिटिव पॉइंट है। दूसरा ये है कि यहाँ पे the PAT of financial year 2024 was higher than the turnover of financial year 2022। तो यहाँ पे बोल रहा है पैट क्या होता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है। तो ये बोल रहे हैं कि जो uh, यहाँ पे uh, 2022 के फाइनेंशियल ईयर में जो इसका कंपनी का टर्नओवर था उससे ज़्यादा का 2024 में प्रॉफिट आया है आफ्टर टैक्स। तो ये बहुत बड़ी बात है, मतलब ये काम कर रही है कंपनी लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा ये कर रही है। एंड तो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2022 का बताया है, 2024 का यहाँ पे बताया है कि क्या है, टर्नओवर से ऊपर का है, टर्नओवर कितने का था ये था एंड उससे ज़्यादा का यहाँ पे प्रॉफिट हमें दिखने को मिला है। यहाँ पे टर्नओवर यहाँ पे बताया है कंपनी का क्या है, एंड पहले मतलब छः हज़ार के आसपास का, छः हज़ार लाख के आसपास का टर्नओवर था, यहाँ पे चौंस तिरसठ हज़ार लाख के आसपास का टर्नओवर है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा जंप है। एंड यहाँ पे ऑर्डर बुक बताया इक्कीस हज़ार छः सौ एक लाख की ऑर्डर बुक थी, अभी यहाँ पे नब्बे हज़ार चार सौ इकतीस लाख की ऑर्डर बुक थी। तो ये बहुत बड़ा जंप है। तो मुझे लगता है कि काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। यहाँ पे बताया है कि मल्टी प्रोडक्ट, ये तीन डिफरेंट चीज़ें हैं जिनमें ये काम कर रहे हैं। अब ये तीन चीज़ें डिफरेंट हैं, इसको अभी एक्सप्लेन करने लगूंगी तो ये इतने डिटेल में समझ नहीं आएगा। और मैंने बोला था कि मैं वीकेंड पे एक वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें लॉन्ग टर्म टारगेट, कंपनी जब स्टार्ट हुई थी तब कंपनी के साथ क्या हुआ था, कैसे किया था, कैसे वो शट डाउन होने वाली थी, कैसे उन्होंने ग्रो किया, किस तरीके से उन्होंने अपने बिजनेस को इवॉल्व किया, किस तरीके से वो स्टील एंड ऑल से इंजीनियरिंग में आए एंड एवरीथिंग, वो सारी चीज़ें मैं एक वीडियो में कवर करने वाली हूँ। वो कम से कम thirty forty five minute, thirty to forty five minutes या वन आवर की वीडियो होने वाली है। एंड uh, अगर इस वीडियो पे 2000 व्यूज़ आ जाते हैं या कमेंट्स अच्छे आ जाते हैं, एंड मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे भी कि किस किस को वीडियो देखनी है, क्योंकि मैंने बहुत डीपली एनालिसिस करी है एंड उस वीडियो पे काफ़ी मेहनत लगने वाली है। तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरी तबीयत अगर ठीक रही तो मैं कोशिश करूँगी कि कल या परसों में ही वो वीडियो मैं अपलोड करूँ, एंड वो काफ़ी लॉन्ग और काफ़ी डिटेल्ड वीडियो होने वाली है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और 2000 व्यूज़ नहीं हुए तो मैं नहीं बनाऊंगी <laughs> जोक्स अपार्ट, वो मैं बनाऊंगी वीडियो, तो शेयर करना वीडियो सो that कि लोगों तक भी वो बात पहुंच पाए। एंड इट्स नॉट लाइक कि मैं ही बना रही हूँ, लोगों तक तो वैसे भी वो वो बात पहुंची होगी, पर थोड़ी मेरी भी मदद हो जाएगी, तो आप करिएगा ज़रूर। ओके, सो अब करते हैं हम एंट्री के पॉइंट से बात। तो सबसे पहले ट्रेडिंग व्यू की एंट्री पॉइंट की हम बात करें तो यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू का तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बाई का है। एंड मुझे भी लगता है कि जिस तरीके से वॉल्यूम बढ़ रहा है एंड जिस तरीके से इसने यहाँ पे सपोर्ट बनाया हुआ है अपना, और जिस तरीके की ये मूव देने की कोशिश कर रहा है, मुझे लगता है कि डेफिनेटली यहाँ पे बाई का पॉइंट बनता है। एंड लॉन्गर रन में मुझे लगता है कि बहुत मैजिक करने वाला है स्टॉक, जिसमें डिटेल्ड वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे। अभी के लिए देखें तो ये वाले टारगेट जो हैं इनको अचीव करने के लिए हमें आ, कितने परसेंट की ज़रूरत है, थर्टी थ्री परसेंट के आसपास की ज़रूरत है। एंड जो हम नाइनटीन तक के टारगेट लेके चलते हैं उसको अचीव करने के लिए हमें सात परसेंट के मूव की ज़रूरत है, विच इज़ सेवन परसेंट। तो अभी के लिए एंट्री डेफिनेटली बनती है। वॉल्यूम के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखें, ये जो 76 का हाई है पुराना, मुझे लगता है यहाँ पे छोटा सा हिकअप शायद ले सकती है। अगर वॉल्यूम उतना अच्छा नहीं आया तो हो सकता है कि एक आधा दिन ये कंसोलिडेट करे एंड आरएसआई थोड़ी सी सेटल होके 60 पे फिर से एक बार टेस्ट करके रिवर्सल ले, ये भी पॉसिबिलिटी एक ज़रूर बनती है। सो, अभी के लिए एंट्री पॉइंट का ये हो गया, वॉल्यूम के ऊपर बहुत ध्यान रखना है। एंड लॉन्गर रन के लिए मुझे लगता है कि मंथ एंड की एंट्री के लिए अगर देखें, क्योंकि ये तो बहुत शॉर्ट की एंट्री होगी नाइनटीन तक की, क्योंकि वो एक्स डिविडेंड डेट है, तो आ, मुझे लगता है कि ये काफ़ी शॉर्ट है entry and I am pretty sure कि ये हमें टारगेट रिवाइज करने ही पड़ेंगे।
एंड, uh, अभी के लिए ये वाला जो टारगेट है ये मुझे लगता है कि बहुत अच्छे ढंग से अचीवेबल है। अगर तीस, तीस, अ, पैंतीस परसेंट का मुझे कोई बहुत बड़ी बात नहीं लग रही, अभी एक ही वीक हुआ है इस मंथ का, थ्री ट्रेडिंग वीक्स हमारे पास पड़े हैं, तो मुझे लगता है कि लॉन्गर रन में ये थोड़ा सा काम कर सकता है हमारे लिए। एंड अभी के लिए हम बोलिंजर बैंड देखें तो बोलिंजर बैंड का माउथ जो है ना वो फिर से नैरो हो चुका है समवॉट, एंड ये फिर से नैरो होने की कोशिश कर रहा है, यहाँ से भी ऊपर नहीं जा रहा है बट यहाँ से ये नैरो होने की कोशिश कर रहा है। एंड मुझे लगता है फिर से ब्रेकआउट वाले जोन में आ रहा है। एंड ब्रेकआउट वैसे भी काफ़ी टाइम से पेंडिंग है और मुझे लगता है कि ये अब ब्रेकआउट काफ़ी अच्छा देने वाला है एंड काफ़ी अच्छे इसके मूव हमें मिल सकते हैं, क्योंकि ये जो इसने टेस्ट किया है ना, अ, जो ये सपोर्ट सेवेंटी के सपोर्ट को इसने टेस्ट किया है, सेवेंटी का सपोर्ट इज़ न्यू फोर्टी टू का सपोर्ट, जो आपको याद होगा तीन चार महीने पहले ये फोर्टी टू पे बार बार वापस जा रहा था, बार बार जा रहा था, फिर फोर्टी टू से इसने फोर्टी थ्री समथिंग का बनाया था, फोर्टी थ्री के बाद इसने फोर्टी फोर का समथिंग बनाया था, फिर फोर्टी फाइव का बनाया था। तो वही इसने यहाँ पे भी किया, पहले इसने यहाँ का बनाया, अ, सिक्सटी एट के आसपास का बनाया, फिर इसने सेवेंटी का बनाया, फिर अब यहाँ पे ये सेवेंटी का, अ, रेजिस्टेंस बनाई, फिर इसने सपोर्ट बनाया। अब मुझे लगता है कि धीरे धीरे, अ, टुक टुक करके ऊपर बनाता जा रहा है और इसका ब्रेकआउट मुझे लग रहा है बहुत पास है। तो ये अगेन सिर्फ और सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है इसमें बिल्कुल भी। मैं नहीं बोल रही आपको जाके खरीदिए या बहुत ही यहाँ पे कोई रॉकेट चलने वाले हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मैं नहीं बोल रही वो चीज़। आप खुद अपनी एनालिसिस करिए, ना आप मेरी सुनिए ना किसी और की सुनिए, आप खुद अपना दिमाग यूज़ करिए, खुद अपनी एनालिसिस करिए एंड चीज़ों को समझने की कोशिश करिए, स्टडी करिए एंड उसके बाद डिसीजन लीजिए। ये सिर्फ और सिर्फ एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं है। सो, uh, दैट्स इट एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। रेस्ट जो मैंने बोला कि आप यहाँ पे ज़रूर बताइएगा किस किस को डिटेल्ड वीडियो चाहिए। अगर आप लोगों को चाहिए तो, तो मैं मेहनत करूँ, अगर नहीं चाहिए तो फिर मैं मेहनत अपने पास ही रख लूँगी। <laughs> ठीक है, सो एनीवेज, तो, uh, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।